बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। सुंदर साथ जी, चाहे कैसा भी व्यवहार कोई हमसे करता हो, कोई देत कसाला तुमको, तुम भला चाहिए तुम, तुम उनकी भी सुंदर साथ जी उनकी भी जय लगानी है और केवल शब्दों में नहीं, दिल से जय घोष करना है। हर सुंदर साथ का, सुंदर साथ की आपसी एकता का, आपसी मिलाप का, आपसी मिठास का जय घोष करना है। आप सबके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। डे 114। आपको पता है कितने महीनों से हमारे प्यारे सुंदर साथ बिना किसी ब्रेक के, बिना किसी एक्सक्यूज के, जरूर जॉब में ऐसी कसौटियां आती होंगी कि समय नहीं मिलता, आज आज मेरे पास समय नहीं है, but I never heard from any सुंदर साथ जो सेवा में लगे हुए हैं कि दीदी आज मेरे पास समय नहीं है, मैं नहीं कर पाऊंगी। एवरी सुंदर साथ is doing their सेवा। माया के काम पीछे ये सेवा मेरी पहले ऐसे कर रहे हैं। सभी सुंदर साथ के चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। 114th डे हो जाना, बीतक साहब में 192 दिन हो जाना कोई कम नहीं होता। और रोज इतने प्यारे थंबनेल बन के आना, रोज इतनी सुंदर चौपाइयां सज के आना और रोज इतनी प्यारी सेवाएं होना। उधर परमहंसों की जीवनी लिखी जा रही है, उधर वो कितनी लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट होती जा रही है, पूरे डिपार्टमेंट्स, कारखानों और स्टॉल पर सेवा करने के लिए अनवरत लगे हुए हैं। नीना दीदी रात को सोती ही नहीं है, मुझे तो लगता है अभी आज का होता नहीं है, मुझे और सेवा दे दीजिए। अपना बिजनेस भी संभाल रही हैं सुंदर साथ जी वहां पे, पता नहीं Rajji क्या बल क्या पूरित करते जा रहे हैं अंदर, क्या अंदर से प्रस्फुटित हो रही हैं ये सेवा की किरणें, ये तो धनी जानते हैं, हमें ढूंढनी पड़ रही है। कम से कम 100 रीलें बना चुकी हैं सुंदर साथ जी, कल फिर कि मुझ-, मेरा तो खत्म हो गया, मुझे और दीजिए और ये दीजिए। ये देखिए सुंदर साथ जी, एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बना हुआ ये मूल मिलावा, कैसे सखियां लग रही होंगी हम वहां बैठे हुए। पिया जी यहाँ पे कमल का फूल भी बना दिया सुंदर साथ जी, बहुत सुंदर, अति सुंदर सेवा।
कैसे बखान किया जाए सुंदर साथ जी आपकी सेवाओं का। कहते हैं इश्क-रब्द के वचनों के एक शब्द का भी विचार करने पर मैं उसी क्षण फट के गिर जाती। एक शब्द का भी इश्क-रब्द। और सुंदर साथ जी यहाँ जो खेल में आके रब्द हमने बनाया हुआ है अभी कि आप मेरे जीवन में ऐसा कैसे हो गया, हमारी ये इच्छा पूरी क्यों नहीं हुई, लोग तो बड़ी ऐश से रह रहे हैं, मेरे पता नहीं मेरी किस्मत में ही ऐसा हुआ। ये उंगली किस पे उठ रही है? ये उंगली पिया पे उठा रहे हैं, डायरेक्टर साहब पे उठा रहे हैं कि आपने ये खेल अच्छा नहीं बनाया Rajji, मेरे हिसाब से बनाते तो कोई बात बनती। ये उंगली उठा रहे हैं हमारे ऊपर। तो उस, उन क्षणों को सोचकर भी हम फट के गिर जाएंगे जो गलतियां हम आज तक कर चुके हैं, आगे नहीं करनी सुंदर साथ जी। एक बार, एक बार ना एक किसान था, उसने, उसने ना परमात्मा से कहा कि कभी तुम बारिश कर देते हो, कभी इतनी धूप हो जाती है, कभी ये हो जाता है, कभी ओले पड़ जाते हैं, कभी लू चलने लगती है, मेरी तो फसलें बर्बाद हो जाती हैं, बिना मौसम के बरसात तुम कर देते हो, तुम्हें मैनेज करना नहीं आ रहा। परमात्मा किसान के हिसाब से तुम्हें नहीं मैनेज करना आ रहा ये जो मौसम होता है, एक बार तुम मेरे हाथ में दे दो ना तो देखना मेरी फसलें कितनी अच्छी होंगी। ये किसान हम हैं सुंदर साथ जी कि Rajji आपको नहीं पता मेरा खेल कैसा होना चाहिए था, हमें पता है मुझे क्या क्या चाहिए, एक बार डोर मेरे हाथ में देखो मैं कितनी सुखी हो जाऊंगी यहाँ पे। तो परमात्मा आते हैं, कहते हैं चल इस साल तू अपने हिसाब से चला ले, जब तू कहेगा तब बारिश होगी, जब तू कहेगा तब धूप निकलेगी, देखते हैं तुम्हारी फसल कैसी होती है। अब तो किसान बड़ा खुश, ये साल तो भंडार भर जाएंगे मेरे घर में, इतना अमीर हो जाऊंगा, क्या फसलें होंगी। जब कहता है उतनी मात्रा में बारिश होती है जितनी उसकी फसल को चाहिए होती है, उतनी ही धूप निकलती है, उतनी ही छाया मिलती है, उतना अंधेरा उतना प्रकाश, जितनी जितनी मात्रा में उसको चाहिए। बड़ा आनंद में गेहूं की वो, वो निकल आती हैं बाहर, उसकी ना गेहूं की बेल पूरी निकल आती है बाहर, बड़ा खुश, कैसे डालियां लहलहा रही हैं उसकी, इस बार तो गेहूं की फसल इतना रंग उसका सुंदर है और इतनी प्यारी लग रही है। कहता है परमात्मा प्रूव तो मैंने कर ही देना है इस बार। और अब परमात्मा एक साल हो जाता है, अब वो फिर से दर्शन देते हैं, भाई तू खुश है अपनी फसलों को देख के, खुश तो है ना? कहता है देखो ना कितनी बढ़िया हुई है। उसके बाद वो कहते हैं जरा इनको खोल के तो देख, गेहूं के उसको खोल के देखता है, परत को अंदर खाली होती है, उसके अंदर कोई गेहूं नहीं है।
कहते ये क्या बना, ये बाहर से तो बड़ी सुंदर दिखाई दे रही थी, तो ये इसके अंदर गेहूं ही नहीं आई, ये तो ऐसे ही लहला आ रही थी बालियां, तो क्या हो गया इसको। तो कहते हैं, वो कहता है जितना संघर्ष इसको चाहिए था ना फसल को, उतना संघर्ष उसको मिला नहीं, अंदर खोखली ही रह गई। बाहर से तो बड़ी सुंदर लहला आ रही है, बाहर का मौसम तो तूने बड़ा अच्छा दे दिया, पर संघर्ष में जब पौधे फलते फूलते हैं ना, तो उसके अंदर वो गेहूं आती है, उसके अंदर नहीं तो वो खोखले का खोखला ही रह जाता है। सारी सुख सुविधाएं इकट्ठी कर लीजिए, जैसा मौसम अपनी जिंदगी में चाहिए सारा इकट्ठा कर लीजिए सुंदर साथ जी, पर अंदर खोखला का खोखला ही रह जाएगा। बाहर बहुत सुंदर दिखाई देगा, इनका जीवन तो बहुत प्यारा चल रहा है, इनसे अच्छा खेल तो शायद किसी ने मांगा ही नहीं होगा, पर हमें नहीं पता कि उस अच्छे जीवन में कितना खोखलापन है। संघर्षों से जो बालियां पनपती हैं ना सुंदर साथ जी, संघर्षों से जो जीवन की फसल उगती है और कितना सेटिस्फैक्शन होता है। और जब वो सूर्य की ओर ऐसे झुक जाती है फसल, अपने धनी की ओर कैसे मुड़ जाते हैं, ये संघर्ष मोड़ते हैं हमें, ये दुख मोड़ते हैं हमें। खोखला नहीं रहना, हमें नहीं मांगना ऐसा मौसम कि हमारे अकॉर्डिंगली मौसम दो, जैसी इच्छा हम करें वैसे पिया पूरी कर दो। जो पिया दे रहे हैं, जैसी बारिश जैसी धूप वो दे रहा है ना, वो मेरे लिए बेस्ट है। ये जरूर ध्यान रखना है, हर पल हर घड़ी उसका शुक्राना करना है। आइए चलते हैं सुंदर साथ जी स्वामी जी के अति सुंदर टीका की ओर, जो आधार है हमारा महामती जी की वाणी और सतगुरु के द्वारा किया हुआ टीका। और क्या चाहिए सुंदर साथ जी। सहूर डियण मूं हियो, क्या कह रहे हैं, आपने मुझे Taartam वाणी का सहूर क्या होता है उसके बारे में सोचना, चिंतन करना, विचार विमर्श। आपने मुझे Taartam वाणी का मूं हियो चिंतन दिया, सहूर दिया, सहूर डियण हियो क्या होता है, हृदय में। अरे वाह, हिया पहले भी आ चुका है सुंदर साथ जी। मेरे हृदय में आपने कठण केयांऊं निपट, ये बहुत सुंदर बात कह दी उन्होंने। कहते हैं जिसने निश्चित रूप से क्या कर दिया, Taartam वाणी के चिंतन ने, हमने ठीक से किया नहीं है सुंदर साथ जी, क्योंकि मेरे हृदय को कहते कठिन कर दिया इसने, कठोर सा कर दिया है इस ज्ञान ने मेरे हृदय को, क्योंकि हमने वो ज्ञान ठीक से लिया भी नहीं है सुंदर साथ जी। अन्यथा ना ता, नहीं तो क्या होता, विचार कंदे हिक हरफ, जो एक हरफ, हिक हरफ, एक हरफ पे भी मैं विचार कर लेती ना, फटी पोए ना उफट।
मैं उसी क्षण फट के गिर पड़ती, ये तन नहीं रहता, मृत्यु को प्राप्त हो जाती, यदि हमने Taartam वाणी के एक हरफ को भी विचार करके हृदय में उतारा होता। सुंदर साथ जी, जीवित ना रहते। हम हृदय कठोर करते जा रहे हैं, ज्ञान का अहंकार भी लेते जा रहे हैं। बहुत ध्यान से एक एक शब्द चेता रही है साथ साथ इंद्रावती जी। कहते हैं अन्यथा अभी हमसे बात कर रही थी, अभी Rajji से बात कर रही हैं फिर से। कहते हैं आपने Taartam वाणी का चिंतन दिया है पिया जी, कैसे उनको, कैसे उनको मना रही हैं, इनको प्रेम दे दीजिए पिया, इनका कोई कसूर नहीं है, आपने ही तो दिया Taartam वाणी। सहूर से इनका हृदय कठोर हो गया थोड़ा सा, अगर विचार कर लेते तो अभी तक इनका तन रहता नहीं यहाँ पे, हट जाते। सुंदर साथ जी, ऐसी चोट देने वाली ये वाणी है। भावार्थ में स्वामी जी लिखते हैं, परम धाम में अपने प्रेम को बड़ा कहने के अपराध का विचार और शरीर त्याग की बात इस संसार में हो रही है। इस चौपाई में यही प्रसंग है, जबकि चौपाई 35 में परम धाम में इन कठोर बातों को कहते ही शरीर त्याग की बात कही गई। कितना सुंदर स्वामी जी ने, आप, आप समझ रहे हैं ना सुंदर साथ जी, कितना सुंदर बता रहे हैं, ऐसे नहीं पढ़ना है वाणी को। कहते पहली जो चौपाई थी उसमें परम धाम की बात हो रही थी कि हमने इश्क-रब्द के शब्द कहते ही हमने कहे कैसे आपको, हम पट क्यों नहीं गए वहां पे, वहां तो मृत्यु हो भी नहीं सकती, पर फिर भी ऐसी भाषा वहां पे भी प्रयोग की जा रही है। और अब कहते अब इस संसार की बात हो रही, कैसे पता लगा कि अब इस संसार की बात हो रही, क्योंकि Taartam वाणी का चिंतन, Taartam वाणी पर विचार इस ब्रह्मांड में ही किया जा सकता है। वहां पर तो Taartam वाणी के बारे में कभी सुना भी नहीं था कि ऐसी वाणी भी होती है कोई। वांग्मय स्वरूप का तो कभी सोचा ही नहीं वांग्मय कलेवर के बारे में, जब वो सामने साक्षात मूल स्वरूप होते हैं। कितना सुंदर स्वामी जी कैसे क्लियर करते हैं, कौन होता है पहचान जाइए सुंदर साथ जी, उनके हृदय में कौन है जो ये खोल खोल के बता रहा है। मैं तो कितना कितना कहा जा सकता है सुंदर साथ जी, स्वयं विचार कीजिएगा एक एक शब्द को, वो भी Taartam वाणी के एक एक शब्द का भावार्थ लिख कर हमारे हृदय में प्रवाहित करने वाला कौन हो सकता है? स्वयं हो सकते हैं और कोई नहीं हो सकता सुंदर साथ जी। किसी में इतना बल नहीं हो सकता कि कोई इंसान ये कर पाए, कोई भी जीव ये कर पाए।
ये स्वयं कर सकते हैं वो सुंदर साथ जी। आज पहचान लीजिए ब्रह्मवाणी की गुंजायमान। एक्चुअली में ये शब्द नहीं है सिर्फ, हृदय हृदय में, दिल दिल में, हर दिल में गुंजायमान कौन कर रहा है आके? वो स्वयं कर रहे हैं। और ये भावार्थ लिख के तो क्या कर दिया है सुंदर साथ जी उन्होंने, जो नहीं कहते हैं अर्थ लिख के भी तुम्हें समझ में नहीं आई, आओ और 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 अंदर लेकर चलता हूं, ताकि एक शब्द, एक बिंदी, एक मात्रा नहीं, बल्कि रीडिंग बिटवीन द लाइंस होता है सुंदर साथ जी। एक पंक्ति से दूसरे पंक्ति के बीच में जो जगह है वो बताता हूँ। अब रीडिंग बिटवीन द वर्ड्स भी स्टार्ट हो गया, इनमें भी जगह है, ये और गहराई सुंदर साथ जी, उसके अंदर और गहराइयां कितनी परतें हैं उनके हृदय की, ऐसे ऐसे परतें खोल खोल के दिखा रहे हैं सुंदर साथ जी। बहुत सुंदर दिल है उनका। कहते हैं वहां पे परम धाम की बात कही गई, यहाँ पर शरीर त्याग की यहाँ पे अब हो रही है, क्योंकि Taartam वाणी जो है वो इस संसार में आई है। एक चौपाई में परम धाम की बात कर देते हैं, दूसरी ही चौपाई में यहाँ की बात कर देते हैं। परम धाम में इन कठोर बातों को कहते ही शरीर त्याग की बात कही गई। उन शब्दों की एक सामान्य झलक इस प्रकार है। वो कहाँ से लेकर आए हैं स्वामी जी? श्री खिलवत। पढ़ना तो बहुत आसान है कि हाँ हाँ खिलवत में भी ऐसा लिखा हुआ है, पर ढूंढ के कौन लाया? सतगुरु लेकर आए हैं। हम तो पढ़ के भी समझ नहीं पा रहे उन सागरों को, उस हृदय के लाड को हम पढ़ के भी आत्मसात नहीं कर पा रहे। वो ढूंढ ढूंढ के कौन कौन ढूंढवा रहा है, उनसे पूछ के देखिएगा। एक बार मेरी बात हुई थी, स्वामी जी कितना सुंदर टीका आपने किया। मैं स्वामी जी से शायद अ, अभी रिसेंटली दो तीन बार मिल पाई हूँ। उसके पहले रतनपुरी में बहुत छोटे थे जब उनको देखा हुआ है, तब उनकी चर्चा भी नहीं सुनी थी। अब तीन चार बार उनसे मिली हूं मैं बस। आई अमे I am amazed to see his टीका। मैंने टीका से पहचाना है कि वो मेरे सतगुरु हैं। मैं उनसे मिली नहीं हूँ, मेरी बात भी ज्यादा नहीं होती, दो चार मिनट कभी कोई संशय होता है तो बस। पर उनके टीका ने बताया कि वो कौन है, उनके अंदर किसकी बैठक है, कहाँ कहाँ से ढूंढ ढूंढ के ले आते हैं वो सुंदर साथ जी। क्या यहाँ की मेमोरी या यहाँ का कुछ ऐसा हो सकता है ये वो करवा सकते हैं, ये वो ढूंढवा रहे हैं और हमारे लिए कर रहे हैं। मैंने स्वामी जी से पूछा, इतना सुंदर टीका स्वामी जी, क्या लहराता होगा आपके हृदय में जब आपने ये टीका किया है। उस जगह को भी प्रणाम करने का, उस स्थान को भी, वो मंदिर है सुंदर साथ जी जहाँ पर ये वाणी के भावार्थ आत्मार्थ लिखे जाते हैं बैठ के, वो मंदिर है। उस स्थान को भी प्रणाम करने का, उनके उस कमरे को भी, उस मंदिर को प्रणाम करने का दिल करता है कि यहाँ उतरी है ये वाणी के भावार्थ सुंदर साथ जी। और उन्होंने पता है एक शब्द कहा, मैंने कुछ नहीं किया, मेरे सतगुरु महाराज की कृपा राजी करते हैं, मैंने कुछ नहीं किया, मुझे कुछ पता नहीं लगता, और मैं तो करके भूल भी गया, मुझे कुछ याद नहीं है। ये होती है विनम्रता की पराकाष्ठा सुंदर साथ जी। ये सीखना है हमने उनसे, श्री जी से सीखना है, अपने परमहंसों से सीखना है। हमारे शेरपुर वाले महाराज जी किसी भी सुंदर साथ जी के घर में जाके नीचे ही बैठ जाया करते थे, बड़े प्रेम से जीम लिया करते थे, सूखी रोटी भी उनको महाप्रसाद लगा करती थी। ये विनम्रता सीखनी है हमने अपने परमहंसों से। और हम इतना अभिमान लेके बैठे हैं, किसी को छोटा किसी को बड़ा समझते हैं। सुंदर साथ जी ये हमारी ही पहचान करवाता है कि हम किस स्तर पर पहुंचे हैं। इसलिए विनम्रता मिठास बनाए रखिए। कहते हैं राजी करो दिखाए के हम बैठे पकड़ कदम। श्री खिलवत प्रकरण नौ चौपाई सैंतीस। ये देखिए हमारे यूएस सुंदर साथ के चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी, दीप्ति जी, हेमंत भाई, नीलम जी, अति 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 सुंदर सेवा। ए दिखाओ अपनी साहिबी और कैसा इश्क है तुम, राजी करो दिखाए के हम बैठे पकड़ कदम। श्री खिलवत में खेल में आने की तैयारियां हो रही हैं सुंदर साथ जी। हसल एंड बसल बोलते हैं ना, बड़ी रौनक है, बड़ा इधर उधर बड़े बिजी हैं सारे। भाई आज जाना है, हमने विजिट करने जाना है, खेल देखने जाना है आज, उसकी तैयारियां हो रही हैं। हम तो कदम पकड़ के बैठ गए। राजी करो दिखाए के, दिखाओ अपनी साहिबी, कैसा इश्क है तुम, बताओ बताओ जो बताने जा रहे थे, पातशाही दिखाओ, इश्क दिखाओ, हम पूरी तरह से तैयार हैं, जबकि हमारी कोई तैयारी नहीं है। पिया मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं, कैसी कॉन्वर्सेशन हमारी उनके साथ होती है, इतनी सुंदर वो बातें हैं कि दिल करता है उसी की ही चितवन में डूबे रहें। सखियों ने कहा कि हे धाम धनी, आप हमें अपनी साहिबी दिखाइए, दिखाओ अपनी साहिबी। दिखा रहे हैं हरिद्वार में पूरी साहिबी दिखा रहे हैं हम।
जहां जहां बात करते हैं, जूनागढ़ में जाते हैं, पूरी साहिबी अपनी तब भी दिखाते हैं, कोई जवाब नहीं दे पाता उनकी बातों का, पर हम हर बार उन प्रसंगों को पढ़ जाया करते हैं और हमारे अंदर उनकी साहिबी की पैठ नहीं हो पाती है। अगर उनकी साहिबी दिल में उतनी भीतर तक हमें समझ आ गई होती तो हमें कभी इस जीवन में संशय नहीं होता कि उनसे बड़ा कोई हो सकता है। हमें किसी के पास पूजा करवाने जाना है, नहीं भी गए हो, पूजा करवाने नहीं भी गए हो, ये धागे ना ही बांधे हो, ये कर्म कांड नहीं भी किए हो, पाठ तो किए हैं हमने बैठ के, हमें मांगनी नहीं पड़ती। वो सर्व समर्थ है सुंदर साथ जी, उसमें किसी प्रकार का कोई कलंक, कोई कमी नहीं है। निष्कलंक स्वरूप जाहिर होने का मतलब जानते हैं हम, या ऐसे ही बोल दिया करते हैं 1735 में जाहिर हुए थे, हमने क्या लिया उससे? कोई कमी नहीं है। इसलिए अपने हृदय में गहरे तक ये बिठा लीजिए, वो सर्वसमर्थ है सुंदर साथ जी, उसके अलावा और कोई नहीं है और कोई हो भी नहीं सकता। ईमान पक्का होता जाएगा ये सुन के, कोई ढहा नहीं पाएगा इस ईमान को। कैसी भी परिस्थिति जीवन में आए, मेरे पास मेरे सर्वसमर्थ धनी है, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा सुंदर साथ जी। कुछ भी इस ब्रह्मांड में हो रहा है, देर इज नो डिफरेंस, क्योंकि मेरा, मैं तेरी साहिबी को जानती हूँ। फिर इश्क की शुरुआत होती है, साहिबी जीव को समझनी पड़ती है, और इश्क ये बहुत सुंदर बात है। वाह, साहिबी जीव समझता है सुंदर साथ जी, और वो रहनी में आ जाता है साहिबी। इसीलिए पहले साहिबी, आई वॉज ऑलवेज वंडरिंग कि Rajji पहले साहिबी क्यों लिखा है आपने। शुक्र है धनी जी, शुक्र है आपने पहले पातशाही, एक पातशाही अर्ज की और दूजा वाहिदत का इश्क क्यों लिखा, पहले पहले इश्क क्यों और फिर दूजी साहिबी क्यों नहीं लिखी। हर बात के सीरियल ऑर्डर का भी अपना इंपॉर्टेंस है सुंदर साथ जी। जीव साहिबी समझता है, ईमान पे पक्का खड़ा हो जाता है, समर्पण के लिए फुल पूरी तरह से तैयार हो जाता है। इश्क के लिए फिर आत्मा की तैयारी होती है। जीव नहीं ले सकता, जीव को रस प्राप्त होता है और जितना कण भर रस प्राप्त होता है ना, बस फिर वो रह नहीं पाता, फिर वो भागता है बार बार कि ये रस तो मैंने आज तक इस काल माया में कभी देखा ही नहीं, ये क्या लज्जत मिल गई मुझे। फिर नहीं वो रहता इस ब्रह्मांड में, फिर नहीं रहना चाहता, बार बार एकांत ढूंढता है उस रस के लिए। फिर जाते हैं साधना में, हमें लगा नहीं है वो रस अभी सुंदर साथ जी। राजी करो दिखाए के कितने दावे करके आए हैं, आपके चरणों को पकड़कर हम बैठी हैं। मुझे कभी नहीं पता था। I am so happy to hear, आज मुझे ये सुनकर धनी बहुत अच्छा लग रहा है कि साहिबी जीव को जाननी होती है और इश्क आज मैंने भी सुना है सुंदर साथ जी, और इश्क आत्मा की सीढ़ी स्टार्ट होती है। बहुत सुंदर। कभी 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 ये श्रोता अच्छा बन जाता है जीव। शुक्र है धनी आपका, आपके चरणों को पकड़कर हम बैठी हैं। कहते हैं हम बैठे पकड़ कदम, इन दोनों चीजों को दिखाकर आप हमारी इच्छा पूरी कर दीजिए। अब आपने बोला था ना दोनों दिखानी, वहां तो ना हमें साहिबी का अंदाजा ना इश्क, हम तो इश्क में भीगल स्वयं को इश्क का स्वरूप समझते जा रहे हैं कि हमें हमको ही दिखाना चाह रहे हो क्या पिया जी। और कैसी साहिबी, तू और मैं तो एक ही हैं, किसकी साहिबी, हमें कुछ पता ही नहीं क्या दिखाने जा रहे हैं। ये शब्द भी साहिबी का नया नया सा ही सुना था हमने वहां पे, जैसे दुख नहीं सुना था ना आज तक वहां पे, दुख का शब्द तो हमने सुना ही नहीं है। दुख का खेल बनाते हैं पिया, हमको भी देखना है। साहिबी भी नहीं सुना वहां पे हमने, साहिबी होती नहीं वहां, पता ही नहीं होता, मैं और तू तो एक होते हैं वहां, किसकी साहिबी, कैसी साहिबी। उसके लिए भी ये खेल बनाया कि यहाँ नहीं जान पाएगी। और इश्क के तो हम हैं, हमारा तो तन ही इश्क के बने हुए हैं, तो आपका कैसे बड़ा हो सकता है। आओ दिखाओ ना धनी जी भावार्थ। चरणों को पकड़ कर बैठने का तात्पर्य ये नहीं समझना चाहिए यहाँ हाथों से चरणों को पकड़ने की बात कही है, नहीं तो मूल मिलावा में इतनी सारी हम घेर के बैठी हैं, कैसे चरण पकड़ लेंगी। मूल भाव क्या है, चरण पकड़ कदम, धनी की छत्र छाया से अलग नहीं होना। आज यहाँ खेल में बैठ के भी ऐसा नहीं है कि हर समय आंखें बंद करें हमने उनके चरण पकड़े हुए हैं, हम यही समझते हैं हम हमने उनके कदम पकड़े हुए हैं, ऐसे नहीं, उनकी छत्र छाया, आप साहिब हो, आप मेहरबान हो पिया जी, और हर समय हर समय मैं आपकी छत्र छाया में हूँ। ये साहिबी है सुंदर साथ जी उनकी। पकड़ कदम का मतलब उनकी साहिबी को जान जाना। एक सेकंड के लिए भी ये विचार आता है ना, मैं कर देती हूँ, आपसे नहीं हो पाएगा पिया।
ये मौसम ठीक नहीं बनाया पिया आपने, यहाँ पे दुख का मौसम अच्छा नहीं बनाया पिया यहाँ पे आपने मेरे जीवन में। बाकी तो बड़े सुख में है, ये दुख कहाँ ले जाएगा आपको पता भी नहीं है। एक बार साहस रखिए अंदर अपने सुंदर साथ जी, एक बार साहस रखिए कि दो पिया ज्यों जानो, and we should mean it. ऐसा नहीं कि बोल रहे हैं जो जानो त्यों रखो, धनी तुम्हारी मैं, आप जैसे भी रखो, पर अंदर कहीं पंजाबी में बोलते तुड़कू लगा हुआ है, पंजा अंदर कहीं वो डर लगा हुआ है कि कहीं कर ना दे, बोल तो दिया कहीं कर ना दे भाई, सुखी रखना, वो नहीं होना चाहिए। फिर साहिब ही नहीं पता उनकी हमें, फिर संशय, उसी को संशय कहते हैं, वो संशय की निद्रा है। जिसके अंदर संशय है वहां भय भी होगा, वहां द्वंद्व भी चलता रहेगा। जो निर्भय निर्द्वंद्व हो चुका वो ही निसंकोच कह सकता है कि मैं संशय रहित हो चुका हूं। जो आप कर रहे हो पिया बेस्ट कर रहे हो। मेरा बच्चा फेल हो गया तो भी आपने बेस्ट किया है, मेरा बच्चा पास हो गया तो भी आपने बेस्ट किया है, हमारे जीवन में कोई घटना घट गई आप बेस्ट कर रहे हो, जरूर इसमें कोई ना कोई अच्छाई होगी। मुझे लेना देना तुझसे है पिया, मेरा लेना देना, ये तो अभी संबंधी बने हैं, जुम्मा जुम्मा चार दिन हुए हैं सुंदर साथ जी, वो कब का संबंधी है, उससे निस्बत कब की है हमारी, कैसा हमारा, कैसा नाता हमारा उनसे है। जे मैं नदिया ता तू पानी, मैं ता तेरे बिन सुक जाना। अगर मैं नदी हूं तो तू पानी है, और नदी में पानी ना हो तो नदी का क्या अस्तित्व हुआ। मैं तेरे बिना सूख जाऊंगी पिया, मेरा कोई अस्तित्व नहीं है आपके बिना। जे मैं नदिया ता तू पानी, मैं ता तेरे बिन सुक जाना। जे मैं पानी, जे तू पानी, अगर आप पानी बन जाते हो तो क्या होता है। जे तू पानी ता मैं प्यासी, मैं ता तेरे बिन मुक जाना। मुक जाना मतलब मैं खत्म हो जाऊंगी तुम्हारे बिना।
तेरे बिना नदी तो सूखती है ना, पर अगर तुम पानी हो तो मैं इतनी प्यासी हूँ जैसे पानी के बिना थोड़े टाइम ना मिले, थोड़े दिन पानी ना मिले तो प्राण खत्म हो जाते हैं ना। सूख सूख के कांटा होके उसके बाद खत्म हो जाते हैं। वहाँ तो सूखेंगे, यहाँ कहते मैं मुक जाना, मैंने खत्म हो जाना है पिया तेरे बिना, अब तेरा मिलना बड़ा जरूरी है, क्योंकि अब मैं तेरे बिना सांस हूक हूक श्वास ले रही हूँ, बस मैंने खत्म हो जाना है तेरे बिना अगर अब आप नहीं आए। ऐसी आह हमारे भी दिल से निकलेगी तो कैसे नहीं आएँगे। पर ये आह शब्दों में नहीं होनी चाहिए, ये आह से दिल भी ना होना चाहिए, क्योंकि वो जहाँ बैठा है ना, ये आह वहाँ से वहाँ तक इसकी गूंज पहुँच जानी चाहिए कि अब मैं तेरे बिना नहीं रह सकती पिया, मुझे इस ब्रह्मांड के सुख दुख ना तो मुझे कुछ ना तो सेट कर पाता है ना अपसेट कर पाता है, ना मुझे कोई खुश कर पाता है ना मुझे कोई दुखी कर पाता है, क्योंकि मैंने अपना रिमोट, तूने मेरा रिमोट इनसे लेकर अपने हाथ में ले लिया है। मेरा समर्पण अब आपके प्रति हो चुका है, अब मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता इस ब्रह्मांड में, मैं आपके बिना नहीं रह पाऊँगी। अब समभाव आता चला जाएगा, जैसे जैसे जीव लेवल पे भी प्रेम बढ़ता जाएगा ना, रहनी आती जाएगी, ये शब्द सुन सुन के अंदर असर होता जाएगा, अंदर का मौसम बदलता जाएगा, बाहर का मौसम कभी नहीं बदलेगा। हम आशा लेकर बैठे रहेंगे पूरा जीवन, सुख आएगा आएगा, सुख जरूर आएगा, ये जो दुख दे रहे हैं ये बदल जाएँगे, ये जो दुख दे रहे हैं ये बदल जाएँगे, कोई नहीं बदलेगा सुंदर साथ जी। ये खेल के पात्र हैं, ये खेल के मोहरे हैं, ये कभी नहीं बदलेंगे। ये हमारे जीवन, ये हमारे अंदर का मौसम बदलने के लिए आए हैं, हम उन्हीं को बदलने की सोचने लगे, वो कभी नहीं बदलेंगे। हमारे अंदर का मौसम बदल जाएगा, उनकी वजह से बदल जाएगा। उसको बदलने की कोशिश कीजिए, बाहर के बदलाव की कोशिश मत कीजिए, अपने अंदर का वो जलवायु बदल लीजिए सुंदर साथ जी, बहुत सुहावना मौसम हो जाएगा अंदर। हर समय आनंद ही आनंद, प्रेम ही प्रेम जब अंदर होगा, बाहर अपने आप ही बदल जाएगा, क्योंकि हमारी नजर बदल जाएगी। ऊपर से नहीं बदला जा सकता, अंदर से जब आता है तो वो आपके चेहरे पे भी आता है, वो आपकी नजर में भी आ जाता है। फिर सब सुंदर, सब बदले हुए से दिखाई देंगे, क्योंकि मैं बदल चुकी हूँ।
इसलिए बाहर व्यर्थ कोशिशें करनी बंद कर दीजिए सुंदर साथ जी। इधर नहीं प्रयास लगाने हमने, हमने प्रयास अपनी ऊर्जा, सारी ऊर्जा पिया के दर्शन के लिए, उनसे बात करने के लिए लगानी है, उनके अंगों से प्यार करने के लिए लगानी है अपनी सारी ऊर्जा सुंदर साथ जी। सब अंग डिनाऊ कठन त रह्यो वंजे आकार, नाता सुनी विचारी है गालियों की रहे कांधा धार। कांध कौन होता है? प्रियतम। रांद कौन होता है? खेल। ध्यान दीजिएगा, सब अंग डिनाऊ कठन, सारे अंग कहते कठन हो गए हैं, लगता है कठोर हो गए हैं। आपने, आपने किया है। ये कौन कह रही है? हमारी वकील साहिबा कह रही हैं। किसको कह रही हैं? जज साहब को भी कह रही हैं। वही जज है, वही अपोनेंट के वकील खड़े हैं इस समय, Rajji को खड़ा कर रखा है कि धनी जी आप ही जज हो, आप ही वकील भी हो मेरे सामने वाले, तो आपने किया, मेरे नहीं, इन सभी के अंगों को अपना नाम ले लेके हमारा केस प्रस्तुत कर रही हैं इंद्रावती जी। कहते आपने मेरे सभी अंगों यानी सखियों के सभी अंगों को, मन, कौन कौन से अंग, मन, चित्त, बुद्ध, अहंकार को कठोर बना दिया पिया जी, कठिन बना दिया आपने। त रह्यो वंजे आकार, इसलिए ये शरीर Taartam वाणी को पढ़ पढ़ के भी जीवित है ये, क्योंकि कठोर हो चुका है ये, ये इसको आदत पड़ चुकी है सुन सुन के, कैसा होता जा रहा है ये, कोई फर्क नहीं पड़ रहा इसके ऊपर, इतना कठोर की गलता ही नहीं है। Taartam वाणी की बातें, अपनी आपस की हमारी बातें सुन सुन के, निस्बत की, इश्क-रब्द की बातें सुन सुन के भी इस पे कोई असर नहीं हो रहा, सब कुछ फिसलता जा रहा है इसके ऊपर से, इतना कठोर हो गया है, गलित गात नहीं हो जाता ये। ना ता सुनी विचारी है गालियों, ये बातें जो हैं हम क्या करते हैं, इनको विचारते ही नहीं है। ये Taartam वाणी की बातें हम विचारते ही नहीं। हम Taartam वाणी की महिमा जाननी बहुत जरूरी है, उनकी साहिबी के बाद ही शायद जाननी है। Rajji ने बड़ा सुंदर मास्टर प्लानिंग की है सुंदर साजी। श्री Krishna Tridha Leela was introduction of all the powers inside. Introduction, कितना कुछ बताया, कितना कुछ श्री मुखवाणी ने हमें बताया। फिर मेहर सागर आया सुंदर साथ जी, मेहर सागर ने बताया ना मांगना मेरे से, अब, अब हट जाओ, मेरी पावर्स को देखा ना, क्या क्या शक्तियां तुमने देखी, अब मेहरे मांगनी कम कर दो, अब बंद कर दो। अब मांगनी है तो बातों नहीं मेहरे मांगा करो, मुझसे बात करनी है तो आओ, प्रेम लेना है तो आओ, माया की मांगे नहीं। प्री रिक्विजिट्स जो जो समझता गया, प्री रिक्विजिट्स पूरी करते गए सिंधी की, क्योंकि सिंधी की प्री रिक्विजिट थी कि इसके पहले माया की मांगे खत्म हो जानी चाहिए, और वो मेहर सागर ही कर सकते थे। फिर सिंधी के लिए तैयार किया Rajji ने, अब सुनो आओ सिंधी, अब सुन रहे हो तो चलो बीतक साहब के साथ साथ पहले जीव की रहनी पर भी आओ, तब तो प्रेम की रहनी अंदर जाएगी, कैसे उतरेगी अंदर। साइड बाय साइड जीव और आत्मा का आहार कैसे देते जा रहे हैं सुंदर साथ जी। श्री जी साहिब जी मेहरबान, धनी जी मेहरबान, जिस जिस तन में वो आए उन सब, उन सबको प्रणाम। सुंदर साथ जी, हमारे पास इन सब बातों के लिए समय है कि हम किसी से जाके कोई वाद विवाद की बात कर लें? कोई समय है हमारे पास बचा है? हमारे पास बिल्कुल समय नहीं बचा। पिया को पाने के लिए प्रयास कर लीजिए, अपने अंदर का एनवायरनमेंट जो है उसको क्लीन करने के लिए। बाहर के एनवायरनमेंट की चिंता होती है ना, खराब हो रहा है, क्या करना पड़ता है, अब आर्टिफिशियल ऑक्सीजन मिलने लग गई है, ऑक्सीजन लगानी पड़ती है। अब घरों में भी हवा शुद्ध करने के उपकरण आने लग गए हैं। अंदर की हवा शुद्ध करनी है कि नहीं करनी? ऐसा ना हो आर्टिफिशियल लगाना पड़ जाए वहां पे। प्रयास करना है, उस एनवायरनमेंट को क्लीन करना है। सुंदर साथ जी कहते हैं आपने मेरे सभी अंगों को कठोर कर दिया इन सखियों के, इसलिए ये शरीर तर रहे हो वंजे आकार, इसलिए ये अभी तक बना हुआ है। वाणी के इतने टूक टूक करने वाले वचनों को सुन के भी अभी तक बना हुआ है। ना ता सुनी विचारी ये गालियों, ये गल्लें बातें हमने सुन के विचारा ही नहीं इनको कभी, की रहे कांधा धार। कहते हैं इसलिए ये शरीर जीवित है, अन्यथा इन बातों को सुनकर विचार करने पर आपके बिना कांध, आपके बिना पिया जी, ये शरीर भला कैसे रह सकता है। इतनी बातें सुन सुन के भी ये जीवित है कि कैसे जीवित रह सकता है कि मैं आपसे दूर हूं।
वर्षों पे वर्ष, दशकों पे दशक, शताब्दियों पे शताब्दियां निकलती जा रही हैं, पर मैं तो भली चंगी हूं यहाँ पे, कैसे हो सकता है, क्यों कठोर हो गया है? तो ये भी पिया को कह रही हैं, पिया आपने किया है, वरना ये तो, ये तो जिनकी मैं वकालत कर रही हूँ ना, ये तो बहुत बहुत अच्छी हैं। तो सुंदर साजी, इसमें एक और बात भी छुपी हुई है। Taartam वाणी ज्ञान का अहंकार लेकर कठोरता पैदा होती है अंदर, जब हम सुनकर विचार नहीं करते, सुनकर रट लेते हैं बस, पर उस पे विचार नहीं करते, उसको अपनाते नहीं जीवन में, तो कठोरता बढ़ती चली जाती है। ये हमारा नहीं है सुंदर साथ जी, ज्ञान के प्रेम के महासागर पिया जी हैं और कोई नहीं हो सकता। कोई ना सोचे मुझे इतना ज्ञान, कोई ना इसको अर्जित कर सकता है। जिसका ज्ञान है सुंदर साथ जी उन्हीं का ही है वो। अहंकार लेकर यदि अंदर कठोरता बढ़ती गई तो अंदर सांस लेना मुश्किल होने वाला है। इस अंदर का एनवायरनमेंट गंदा होता जा रहा है, अंदर की सांस मुश्किल हो जाएगी। सुंदर साथ जी कहाँ से ऑक्सीजन लाएंगे? अहंकार की हवा उसको इतना मलिन करती जा रही है, उसकी मलिनता को दूर करने के लिए अंदर सांस मुश्किल होती जाएगी। उसकी मलिनता को दूर कैसे करना है? Taartam वाणी ना केवल पढ़नी है, उसको विचारना है और पूरा दिन पिया पिया धनी धनी। अहंकार की हवा बहुत खराब होती है, बहुत बच के रहना है। सच सच सुंदर साथ जी, पढ़ने में, मंथन करने में उतनी मेहनत नहीं लगती जितनी इस नाग को हटाने में लगती है कि नहीं जाओ, no place in my life, go away. वो नाग ऐसे बैठा है मुंह खोल के, कैसे कोई बात हो और इसको काट लिया जाए। उसको नहीं काटने देना बिल्कुल भी, not allowed. उसमें वैसे भी वाणी के साथ जुड़ेंगे और विचार करेंगे ना, उसका मुख अपने आप ही बंद होता जाएगा बेचारे का, यानी मेरी दाल गलेगी। ये तो अपने पिया के पास ही बैठी रहती हैं सारा दिन, काटू तो तब जब एक मिनट अलग हो उनसे, तब काटता है ये। धनी से अलगाव, माया से निकटस्थता बढ़ती है ना हमारी, निकटता बढ़ती है माया से, तब ये काटता है। उसको मौका ही ना दो काटने का।
बोलो Shri Prannath प्यारे की जय। बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। आपके साथ साथ ही मैंने ये चौपाई भी पढ़ी नहीं होती सुंदर साथ जी, आपके साथ साथ जैसे जैसे केवल और केवल धनी जी की मेहर और सतगुरु के चरणों का ये प्रताप, दो शब्द भी यदि आते हैं, मैंने पूरी Waani नहीं पढ़ी, मैं बार बार ये आपके सामने दोहराती हूँ ताकि आप गलतियों को सही करके जरूर सही सुंदर साथ तक पहुँचे। ये ऑब्जेक्टिव, और सभी सुंदर साथ आपस में जुड़े, आपस में प्रेम करें और उन्हीं प्रेम की तरंगों से हमें और आगे धनी की ओर बढ़ने की प्रेरणा और बल मिले। बस यही शुभकामना आप सबके चरणों में प्रणाम जी। क्षमा कीजिएगा यदि कोई भी शब्द हृदय को दुखा गया हो तो उसके लिए क्षमा कीजिएगा। धनी की ओर बढ़ने की चोट तो लगे, हम सबको लगे सुंदर साथ जी। प्रणाम जी।